Hello viewers, welcome back to my channel Nisha education. आज हम सीखने वाले हैं कि संघवाद का क्या मतलब होता है। संघवाद या फिर हम कहेंगे संघीय शासन प्रणाली, ठीक है। देखो, जहाँ पर संघवाद होगा तो उस प्रणाली को हम कहेंगे संघीय शासन प्रणाली। तो पहले हमें संघवाद को समझना ज़रूरी है। कहीं पे क्या होता है, किसी देश में एक ही सरकार होती है, पूरे देश में सिर्फ एक सरकार वही राज करती है, ठीक है। लेकिन किसी देश में क्या होता है, एक से ज़्यादा सरकारें होती हैं, दो टाइप की सरकारें होती हैं, किसी देश में तीन टाइप की भी होती हैं। तो जिन देशों में दो टाइप की सरकार या फिर दो से ज़्यादा, ठीक है, दो या फिर दो से ज़्यादा टाइप की सरकारें होती हैं, ऐसी शासन प्रणाली को हम संघवाद कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, लेकिन हम एग्जाम्पल लेंगे अपने भारत का, क्योंकि उससे हमें ज़्यादा समझ में आएगा। हमारा देश भी संघीय शासन प्रणाली में ही आता है। पता है क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ पे भी दो टाइप्स की सरकारें हैं और कभी-कभी तीन टाइप्स की भी हम मान सकते हैं। देखो, पहला टाइप तो होता है केंद्रीय सरकार, दूसरा टाइप होता है राज्य सरकार, ठीक है। राज्य सरकार को हम प्रांतीय सरकार भी कहते हैं, राज्य कहें या फिर प्रांतीय सरकार कहें, बात एक ही है। और तीसरे टाइप की कभी-कभी जैसे गांव या कस्बों में वो ग्राम पंचायत जो होती है ना, वो सरकार का तीसरा टाइप है, ग्राम पंचायत वगैरह। लेकिन पूरे देश में तो ये नहीं होती, कुछ कस्बों या गांव में होती है। तो फिलहाल हम दो टाइप की सरकारों की बात करेंगे। पहली केंद्रीय सरकार जो पूरे देश के लिए काम करती है, पूरे देश को संभालती है और ये सबसे ज़्यादा ताकतवर होती है, इसके पास सबसे ज़्यादा शक्तियाँ होती हैं, अधिकार होते हैं, सबसे ज़्यादा सत्ता होती है, ठीक है। दूसरी होती है राज्य सरकार। राज्य सरकार के पास शक्तियाँ कम होती हैं, उत्तरदायित्व ज़्यादा होते हैं। उत्तरदायित्व मतलब जिम्मेदारियाँ, जिम्मेदारियाँ ज़्यादा होती हैं पर शक्तियाँ, शक्तियाँ कम होती हैं, ठीक है। तो केंद्र सरकार, जैसे कि अभी हमारे देश में केंद्र में कौन है? बीजेपी। बीजेपी पूरे देश पे शासन कर रही है, ठीक है, वो केंद्र सरकार है, उसके पास सबसे ज़्यादा पावर है इस टाइम, सबसे ज़्यादा सत्ता है और सबसे ज़्यादा अधिकार भी हैं, ठीक है। राज्य सरकार अगर हम देखें, जैसे कि हमारे दिल्ली में राज्य सरकार में कौन है? आप सरकार है, जिसका सीएम केजरीवाल है। यूपी में सीएम योगी है, मतलब बीजेपी की सरकार है। ऐसे ही कहीं पे कांग्रेस की सरकार होगी, कहीं पे कोई सरकार होगी, कहीं पे कोई, ठीक है। तो राज्य आप समझ में आ गया कि देश के जो छोटे-छोटे, अ, हिस्से होते हैं, ठीक है, मतलब हिस्से अलग नहीं होते, एक हम सिर्फ कल्पना में कर लेते हैं कि हमारा देश इतने राज्यों में बटा हुआ है, ठीक है। तो राज्य वाली सरकार अलग होती है, केंद्र जो सरकार होती है वो पूरे देश पर राज करती है। खैर, हम बात कर रहे थे संघवाद की, तो ये वाली जो प्रणाली होती है जहाँ पर दो या फिर दो टाइप से ज़्यादा सरकारें काम करती हैं एक ही देश में, ठीक है, तो उस व्यवस्था को हम कहते हैं संघीय शासन प्रणाली और इसी को हम कहते हैं संघवाद। I hope आपको संघवाद का मीनिंग समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys.